नमस्कार, news4nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने सरकार को घेरने की तमाम तैयारियां कर ली है। बता दें कि बेरोजगारी को लेकर Tejashwi Yadav महारैला निकालने वाले हैं और उसको लेकर उन्होंने पूरी प्लानिंग भी कर ली है। बता दें कि अगले साल मार्च के महीने में ये रैला निकाला जाएगा और सी एम नीतीश कुमार को घेरने की पुरजोर कोशिश की जाएगी और साथ ही साथ ये भी कहा जाएगा कि आखिर bihar में युवाओं को रोजगार क्यों नहीं मिल रहा। बता दें कि इससे पहले भी कई बार महंगाई को लेकर, भ्रष्टाचार को लेकर या फिर अफसरशाही को लेकर, इन तमाम मुद्दे को लेकर पहले से ही Tejashwi Yadav गुस्से में नजर आ रहे हैं। हमेशा से ही जब वो बयान देते हैं या मीडिया से बातचीत करते हैं तो वो एक ही सवाल पूछते हैं कि आखिर bihar में बेरोजगारी दर दिन प्रतिदिन बढ़ता क्यों जा रहा है। और यही वजह है कि अब इस महारैला का ऐलान भी उनकी तरफ से कर दिया गया है। बता दें कि Tejashwi Yadav की तरफ से खुद इस बात की जानकारी दी गई है कि वो मार्च के महीने में ये बेरोजगारी रैला बड़े पैमाने पर निकालने वाले हैं, जिसमें युवाओं को भी साथ आने का कहा जाएगा और साथ ही साथ bihar की जनता का सपोर्ट भी मांगा जाएगा। और इसी को लेकर जो रणनीति और प्लानिंग है वो Tejashwi Yadav की तरफ से बना ली गई है। यानी कि अब सरकार को घेरने के लिए तमाम जो तैयारियां होती है वो Tejashwi Yadav ने कर ली है। बता दें कि कई बार Tejashwi Yadav ने कहा है कि bihar में वो भ्रष्टाचार का मामला हो, महंगाई का मामला हो या फिर अस्पतालों की लचर स्वास्थ्य व्यवस्था हो, तमाम चीजों में सी एम नीतीश कुमार पूरी तरह से विफल और फेल साबित हुए हैं। और यही वजह है कि कई बार उनकी तरफ से ये भी कहा गया है कि जब तक bihar का विकास नहीं होता, जब तक युवाओं को रोजगार नहीं मिल जाता, जब तक bihar के उत्थान के लिए काम नहीं होता, तब तक वो इसी तरह से सड़क से लेकर सदन तक संघर्ष करते रहेंगे, प्रदर्शन करते रहेंगे और सी एम नीतीश कुमार को घेरते रहेंगे। और यही वजह है कि इस महा बेरोजगारी रैला का ऐलान खुद Tejashwi Yadav की तरफ से किया गया है, जिसमें उन्होंने ये साफ कर दिया है कि अब ये रैला मार्च के महीने में निकाला जाएगा। खास बात यह है कि ये रैला बड़े पैमाने पर bihar में देखने को मिलेगा। हजारों करोड़ों की संख्या में जो भीड़ है वो इकट्ठा करने की तैयारी Tejashwi Yadav की तरफ से की गई है। खासकर अगर हम युवाओं की बात करें तो युवाओं को साथ लाने की जो कोशिश है वो Tejashwi Yadav की तरफ से की जा रही है और इसीलिए मार्च तक के समय को Tejashwi Yadav ने निर्धारित किया हो। तो ये खास रैला bihar में बेरोजगारी को लेकर देखने को मिलेगा, जहां पर सवाल सीधे सी एम नीतीश कुमार से पूछे जाएंगे। पूछा जाएगा कि आखिर क्यों bihar में बेरोजगारी इतनी बढ़ती जा रही है। और यही वजह है कि इस महारैला का ऐलान Tejashwi Yadav की तरफ से कर दिया गया है, जो मार्च के महीने में आएगा। और इस रैले की अगर हम बात करें तो इसका नाम बेरोजगारी रैला रखा गया है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए news4nation के साथ। नमस्कार।